जय हिंद दोस्तों, A to Z live growing India में आपका स्वागत है। तो चलते हैं, आज हम सेट लगाएंगे Bpsc का। अभी दिखाना चाहता हूँ A to live growing India में आपका ये है, मैंने एक क्वेश्चन किया था कम्युनिटी पोस्ट में और जिसमें से कई लोगों ने रिस्पॉन्स किया है। तो लगभग 47% जो है मेरा क्वेश्चन है, ये समझ लीजिए। आप भी जाकर कम्युनिटी पोस्ट में या फिर कमेंट में इसी बॉक्स में हम बताइएगा, महामैराथन क्लास किस सब्जेक्ट का चाहिए फॉर Bpsc शिक्षक भर्ती के लिए। पीडीएफ के लिए इस नंबर पर आप हमें कांटेक्ट कर लीजिएगा या फिर टेलीग्राम व्हाट्सएप ग्रुप इसी नाम से आपको मिल जाएगा, A to Z live growing India के नाम से आपको इस नाम से आपको मिल जाएगा। जहाँ भी आप टेलीग्राम में सर्च करेंगे तो मिल जाएगा और व्हाट्सएप ग्रुप में आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन से, वहाँ से जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा, कांटेक्ट कर लीजिएगा इस नंबर पर पीडीएफ के लिए। साइंस का पीडीएफ आप चाहिए, एसएसटी में हिस्ट्री का, पॉलिटी का, साइंस का, सारे सब्जेक्ट का तैयार हो चुका है। खास कर 1 टू 5 के लिए ज़्यादा फोकस है तो आप ले सकते हैं। चलिए अब सीधे वीडियो पर चलते हैं। देखिए इसमें क्वेश्चन था, कई लोगों ने रिप्लाई कर दिया। 47% हिस्ट्री का आया है तो हिस्ट्री हम कल स्टार्ट करेंगे। 3 से 4 लेक्चर में कोशिश करेंगे, जैसे कि 3 पार्ट है हिस्ट्री का, एंशिएंट, मिडिल और modern history है, तो आधुनिक भारत। तो इस तरह से हम आप भी बता सकते हैं कौन सा पहले स्टार्ट करूं, एंशिएंट में या मॉडर्न या मिडिल, इसमें भी आप बता सकते हैं। तो इसका जल्दी हम कल से स्टार्ट करेंगे, एक वीडियो में कोशिश करेंगे या 3 वीडियो में पूरा हिस्ट्री और उसके कॉन्सेप्ट भी जानेंगे और साथ साथ मतलब कुछ ऑब्जेक्टिव भी, सब्जेक्टिव भी जानेंगे और साथ में एमसीक्यू जो कि Bpsc में और bihar ssc में या फिर ssc में, रेलवे में जो क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट बार बार रिपीटेड क्वेश्चन है उसको हम करेंगे। चाहे 2 घंटा लगे, 3 घंटा लगे, मैं इसको एक वीडियो या 2 वीडियो में कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। 15 नंबर सेट हम पढ़ने जा रहे हैं और इसका मैथ्स और रीजनिंग का प्लेलिस्ट हम बना दिए हैं, जिसमें लाइव आकर के मैथ्स रीजनिंग को हम सॉल्व कर रहे हैं, जीरो लेवल पर सारा चीज़ बता रहे हैं, तो उसको जा कर के आप देख सकते हैं। अब चलिए सीधे हम इस सेट का 15 नंबर सेट का हम क्वेश्चन बनाते हैं, ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए। हूँ इस बुक का मैं सामान्य अध्ययन जो भी है, जितने भी सब्जेक्ट्स हैं इसका भी लाने वाले हैं। इसमें हम क्लासेज ले चुके हैं ऑलरेडी, 7 सेट तक हो चुका है, आप जाकर के देख सकते हैं प्लेलिस्ट में। ये बाइलिंगुअल है, इसमें 9 से 10 और 11 से 12 वाले को भी हेल्पफुल रहेगा। इसका पीडीएफ प्रोवाइड कर देंगे, इससे भी लेक्चर लेने की कोशिश करेंगे। लैंग्वेज पेपर का भी क्लासेज ले चुका है कुछ, और currentaffairs आपका 20 से 25 क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। टोटल 80 क्वेश्चन में 20 से 25 क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो अर्धवार्षिक जो है अरिहंत का मेरे पास बुक है और इसका मैं पीडीएफ और साथ में 500 मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू हम करवा देंगे। Thank you so much. और चलिए नेक्स्ट पर चलिए फर्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। ये आपका मॉडल सेट नंबर 15 है और इसको किस तरह से सॉल्व करना है तो इस तरह से देखिए।
चलिए फर्स्ट क्वेश्चन फिर से स्टार्ट करते हैं। चोलों के समय में राजेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? तो आपका आंसर हो जाएगा तंजावुर में, सी ऑप्शन तंजावुर। तंजावुर मंदिर जो है तमिलनाडु के तंजावुर जिले में स्थित है। चोल राजा का राज्य राजा चोल द्वारा बनाया गया था। यह राजा राजेश्वर मंदिर के रूप में भी जाना जाता है। यह यूनेस्को के विश्व विरासत का भी हिस्सा बना हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नौ, कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत भारत का सर्वोच्च न्यायालय या नागरिकों के मौलिक अधिकार की रक्षा करता है? तो ऑप्शन आ जाएगा सी, अनुच्छेद बत्तीस। अनुच्छेद बत्तीस के तहत ही हम लोग क्या करते हैं, अंतर्राष्ट्रीय अंतर अंतर्गत भारत के सर्वोच्च न्यायालय के नागरिक के मौलिक अधिकारों की रक्षा कर पाते हैं। तो आपका ऑप्शन आ जाएगा सी। ज़्यादा विस्तार से हम जब पॉलिटी पढ़ेंगे तब उसमें जानेंगे। सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिया गया है? तो मुंडको उपनिषद से। कब से, किससे लिया गया है? तो मुंडको उपनिषद। सत्यमेव जयते का, जयते का मतलब है सत्य की ही जीत हो। मुंडको उपनिषद से लिया गया। स्वतंत्र भारत में इसे राष्ट्रीय आदर्श वाक्य के रूप में अपनाया गया है। राष्ट्रीय, जब भारत राष्ट्र स्वतंत्र हुआ है तो इसको राष्ट्रीय वाक्य के रूप में क्वेश्चन भी आता है, राष्ट्रीय वाक्य के रूप में भारत का कौन सा है? तो आपका है सत्य उप, सत्यमेव जयते, सत्य की सदा ही जय, जय हो, यानी सत्य की सदा ही जीत हो। निम्नलिखित में से कौन संस्कृति, संस्कृत भाषा का पहला व्याकरणविद था? यानी कौन से व्याकरणविद थे? तो ऑप्शन आपके हैं कल्हण, मैत्री, कालिदास, तो पाणिनि। तो आंसर आ जाएगा पाणिनि। इन्होंने ही पाणिनि सबसे ने ही अष्टाध्यायी का, जिसमें चार सौ सूत्रों, सूत्र का वो उसमें कार्य किया था, उसमें संस्कृत व्याकरण के लिए, जिसमें धनात्मक और व्याकरण के नियम हैं। चलिए नेक्स्ट पांचवा नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक सिंधु घाटी सभ्यता के खोज करता है? सिंधु घाटी खोज के खोज करता है और दयाराम साहनी उन्नीस सौ इक्कीस में खोजा गया था। जब हिस्ट्री हम पढ़ेंगे ancient history तो पूरा डिटेल में जानेंगे। बिहार जन नाट्य संघ बिहार के किस जिले में है? किस जिले में जन नाट्य संघ है? तो आपको पंद्रह पटना जिले में है, पटना जिले में है। नेक्स्ट, दादा साहेब फाल्के ने किस वर्ष अपनी पहली फीचर फिल्म तैयार की थी? तो उन्नीस सौ तेरह में। डेट बता देता हूँ, उन्नीस सौ तेरह में आपका तीन मई उन्नीस सौ तेरह को कौन को कोरोनेशनल थिएटर में राजा हरिश्चंद्र ने नामक अपनी पहली मूक फिल्म दर्शकों को दिखाई थी। तो कौन सा पहला फिल्म अगर पूछेगा तो राजा हरिश्चंद्र। निम्नलिखित में से और बोलती फिल्म अगर बताएंगे तो आलम आरा आ जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से निम्नलिखित अगर वीडियो अच्छी लगे लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। चलिए, निम्नलिखित में से नृत्य का शास्त्रीय रूप कौन सा है? शास्त्रीय रूप कौन सा है? तो आपका आठवां का आ जाएगा आंसर मणिपुरी। बाकी सब है लोक नृत्य है, जो ऑप्शन आपको दिख रहा है, जैसे कि मयूरभंज है, भांगड़ा, भांगड़ा है, चांग है। भांगड़ा आपको पता है पंज-, पंजाब में जो होता है, पंजाब में ये नृत्य है जो कि पुरुषों के द्वारा नाचा जाता है, नृत्य किया जाता है। और ये छऊ, छऊ है जो आपका पुरुषों का नृत्य है जो कि उड़ीसा, पश्चिम बंगाल और झारखंड में प्रचलित है। और आपका नेक्स्ट लास्ट जो आपका बी ऑप्शन जो बचा है मयूरभंज, ये आपको छऊ बता दिया। चांग, चांग नागा, नागालैंड का नृत्य है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिर्फ आपको सुनना है, वीडियो को देखते जाना है, स्क्रीनशॉट आप लेना है तो ले सकते हैं, और साथ में अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ मैंने ऑलरेडी आपके ग्रुप में भेज दिया है। चलिए नेक्स्ट नाइन नंबर क्वेश्चन जानते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, अगर फर्स्ट टाइम आया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अगर ताकि आप वेल नेक्स्ट वीडियो जब डालेंगे तो आपको नोटिफिकेशन आ सके, बेल घंटे को दबा लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाइनटीन एटी एटी फोर पुस्तक का लेखक कौन है? तो इसके आंसर नाइन का सी, जॉर्ज ऑरवेल हैं। जॉर्ज ऑरवेल जो है nine nineteen eighty four, nineteen eighty four, जो नाइनटीन एटी फोर है आपका, ये उन्नीस सौ चौरासी जिसको कहते हैं हिंदी में। जॉर्ज ऑरवेल द्वारा लिखी गई पुस्तक है जो कि nineteen forty nine, sorry nineteen forty nine में प्रकाशित थी, ओके, नाइनटीन एटी फोर। ओके, नेक्स्ट है, करंट से भी क्वेश्चन आता है, अगर वीडियो अच्छी लगी लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। दसवां नंबर क्वेश्चन पर चलते हैं, सीधे सीधे वीडियो को जल्दी कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। भारत के किस राज्य में सबसे पहले जमींदारी उन्मूलन उन्मूलन कानून बना है? तो सबसे पहले आपका बिहार में बना है। कहाँ पर? ठीक है, बिहार में बना है उन्मूलन। बिहार में पहली बार राष्ट्रपति शासन कब लागू हुई? तो आपका बिहार में पहली बार राष्ट्रपति शासन आपका लगा है तो उनतीस जून उन्नीस सौ अड़सठ को, उनतीस जून उन्नीस सौ अड़सठ को। और पाँच टोटल सात बार अभी तक राष्ट्रपति शासन लग चुकी है। कौन कौन से उसमें आपको बता देता हूँ, जब उनतीस जून उन्नीस सौ सड़सठ को लगी थी तो उसमें बिहार के राज्यपाल थे नित्यानंद कानूनगो, नित्यानंद कानूनगो थे। ये सुन लीजिए, सिर्फ राष्ट्रपति शासन आठ महीने तक चला, इसमें छब्बीस फरवरी उन्नीस सौ उनहत्तर को समाप्त हो गई। इसमें मुख्यमंत्री जो थे भोला पासवान शास्त्री थे। और लास्ट में जो लगा था आपको मैं बता देता हूँ, उसके बाद लगा था नित्यानंद कानून के समय ही उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर के चार जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर से उन छः सोलह फरवरी उन्नीस सौ सत्तर तक। फिर देवांग बरुआ रहे थे राज्यपाल उसमें, <clears throat> और ये चार जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर से लेकर के उन्नीस मार्च उन्नीस सौ बहत्तर तक रहे। फिर जगन्नाथ कौशल रहे राज्यपाल, जो कि तीस अप्रैल उन्नीस सौ सतहत्तर से लेकर के चौबीस जून उन्नीस सौ सतहत्तर तक रहे। नेक्स्ट रहे आपका, नेक्स्ट है आपके पानियों को बोलते एस आर दिवकई रहे जो कि अस्सी में रहे। फिर उसके बाद एस आर दिवकई फिर से रहे राज्यपाल पंचानवे से पंचानवे में। सुंदरलाल भंडारी रहे नाइन्टी नाइन में। उसके बाद श्री बूटा सिंह जो कि दो हज़ार पाँच, सात मार्च दो हज़ार पाँच से लेकर के नौ चौबीस नवंबर दो हज़ार पाँच तक रहे। लास्ट में से ये रहे बूटा सिंह। तो राज्यपाल अभी तक कितनी बार राष्ट्रपति शासन बिहार में लगा है? तो सात बार लग चुका है, ये याद देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन इस तरह से है, बारह नंबर क्वेश्चन।
किस युद्ध के पहले की घटना है? तो आपका प्लासी, मांडीवास, बक्सर, तो आपका आंसर आ जाएगा प्लासी युद्ध के पहले की घटना है। ये प्लासी का युद्ध हुआ था सत्रह सौ सत्तावन में, ये कई बार डेट भी पूछता है। और बक्सर का युद्ध आपका हुआ था सत्रह सौ चौंसठ में। सत्रह सौ चौंसठ में जब हारने के बाद ही पता चला कि सिराजुद्दौला जो भी थे, तो उनको पता चल गया था कि अब हम लोग आज़ाद नहीं हैं, हम लोग गुलाम बन चुके हैं अंग्रेज़ों के। चलिए, सत्रह सौ पंद्रह जून सत्रह सौ छप्पन को सिराजुद्दौला ने फोर्ट विलियम ने घेर लिया था। फोर्ट विलियम को घेर लिया था किसने? सिराजुद्दौला। चौहत्तर को सिराजुद्दौला ने फोर्ट विलियम को घेर लिया और बीस जून को उन्हें एक सौ छियालीस नागरिकों को बंदी बना करके एक कमरे में बंद कर दिया गया। इसमें से केवल तेईस व्यक्ति तेईस व्यक्ति अगले दिन सुबह जीवित बच पाए। यही ब्लैक होल एपिसोड है, यही एक ब्लैक होल एपिसोड है। ये घटना, हालांकि इस घटना के प्रमाणिक संदिग्ध है, जबकि प्लासी का युद्ध तेईस जून तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन की घटना को लड़ा गया था। तो यही पूछा है ब्लैक होल एपिसोड किस युद्ध से संबंधित की घट की पहले की घटना कौन सी है? तो ब्लैक होल घटना है, ये आपका कोलकाता में हुआ था। ठीक है, कोलकाता में हुआ था। ये कब की घटना है? तो पंद्रह जून सत्रह सौ छप्पन के एक साल पहले की घटना है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पर चलते हैं। तेरह नंबर, bihar कितने देशांतर पर स्थित है? ज्योग्राफी का क्वेश्चन है। दी bihar आपके हैं, पहला ऑप्शन आ जाएगा इसमें तिरासी डिग्री उन्नीस मिनट पचास सेकेंड से लेकर के अट्ठासी डिग्री सत्रह मिनट चालीस पूर्वी देशांतर में आपका है। तो आपको फर्स्ट ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं सीधे। चौदह नंबर, निम्नलिखित में से कौन से युद्ध से अवध के नवाब को ईस्ट इंडिया कंपनी पर आश्रित बना दिया था? इस आश्रित बना दिया था, आपका ऑप्शन आ जाएगा ए बक्सर। इसमें ही बक्सर का युद्ध अठारह सत्रह सौ चौंसठ में हुआ था, जिसमें बंगाल का नवाब पराजित हो गया और उसे संधि करनी पड़ी। यह संधि उन्हें अठारह सौ सत्रह सौ पैंसठ में रॉबर्ट क्लाइव के द्वारा करवाया जाता था। शाह आलम द्वितीय और सिराजुद्दौला के बीच संपन्न हुई। कौन कौन था ये नाम याद रखिएगा, रॉबर्ट क्लाइव, शाह आलम द्वितीय और सिराजुद्दौला के बीच संपन्न हुई थी। यह संधि इलाहाबाद की संधि के नाम से भी जाना जाता है। इस संधि के नाम पर अवध का नवाब ईस्ट इंडिया कंपनी पर आश्रित हो गया था। यही क्वेश्चन है, कौन से युद्ध से अवध के नवाब ईस्ट इंडिया कंपनी पर आश्रित हुए? तो बक्सर के युद्ध में। चलिए मैंने एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ बता दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन आईएनए से संबंधित नहीं थे? आईएनए ऑप्शन है गुरुदयाल सिंह ढिल्लो, शाहजहां खान, जग जनरल मोहन सिंह, आर सी दत्त। तो इसके आंसर है डी, आर सी दत्त नहीं थे, बाकी सब लोग संबंधित थे। इसमें थोड़ा सा डिटेल में बता देता हूँ। गुरुदयाल सिंह ढिल्लो, शाहज शाहनवाज खां, जनरल मोहन सिंह आईएनए के से, से संबंधित थे, जबकि आर सी दत्त एक प्रमुख आर्थिक विश्लेषक और कांग्रेस के पंद्रहवें अधिवेशन के अध्यक्ष थे, जो कि जो लखनऊ में दिसंबर अठारह सौ निन्यानवे में हुआ था। आर सी दत्त कौन से? अठारह सौ अठारह सौ निन्यानवे में लखनऊ के अधिवेशन के, जो कि आईएनए का फुल फॉर्म क्या है?
आप बता सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं आपको सोलह नंबर क्वेश्चन पर। निम्नलिखित में से कौन से एक क्रांतिकारी थे जो बाद में एक योगी और दार्शनिक बन गए थे? योगी और दार्शनिक बन गए थे। इसके आंसर हैं अरविंद घोष। अरविंद घोष, डी नंबर, अरविंद घोष। इनके बारे में जान लीजिए। भारत के राष्ट्रीय आंदोलन में लाल बहादुर शास्त्री, बाल गंगाधर तिलक, बिपिन चंद्र पाल के साथ अरविंद घोष के ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उन्होंने राष्ट्रीय शिक्षा को विकास की नीति अपनाई, वंदे मातरम का संपादन किया। बाद में क्रांतिकारी नेता अरविंद घोष संन्यास की राह पर पकड़ कर पांडिचेरी, अब पुडुचेरी जिसको नाम है, पहुंच गए। इन्होंने तो इन्होंने ही दिया था वंदे मातरम, अरविंद घोष। नेक्स्ट पर चलते हैं सत्रह नंबर क्वेश्चन। ये मेरा अंगूठा भी दिख रहा है जब मैंने स्क्रीनशॉट लिया था। चलिए मैंने फ़ोटो लिया। सत्रह नंबर है क्रिप्स Mission, जिसे ब्रिटिश इंडिया द्वारा कांग्रेस के, के नेता से बात करने और भारतीय समस्याओं के अंतिम समाधान अंतिम समाधान। अगर वीडियो अच्छी लगी लाइक कीजिएगा, तब तक मैं ऑप्शन से ले आता हूँ और बेल घंटी को दबा लीजिए जब अभी तक। चलिए, हेतु प्रस्ताव संबंधी प्रस्ताव प्रस्तुत करने हेतु भेजा गया था। तो भारत में भारत में कब आया? तो भारत में कब आया? तो इसके आंसर है आपका डी, मार्च उन्नीस उन्नीस सौ बयालीस, मार्च उन्नीस सौ बयालीस में आया था। मार्च उन्नीस सौ बयालीस, मार्च तेईस मार्च उन्नीस सौ बयालीस को क्रिप्स Mission भारत पहुंचा। महात्मा गांधी ने क्रिप्स Mission को दिवालिया होने वाले बैंक का उत्तर दिनांकित चेक को संज्ञा दी, यानी कि ये ऐसा चेक है जो कि बाउंस होगा ही होगा। चलिए, दिवालिया होगा, गांधी जी के द्वारा कहा गया था। क्रिप्स Mission कब आया था? क्वेश्चन आता है तो तेईस मार्च उन्नीस सौ बयालीस को। अठारह नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, टीपू सुल्तान की मृत्यु सत्रह सौ निन्यानवे में कौन से युद्ध में हुई थी? तो कौन से युद्ध में हुई थी? आपका है श्रीरंगपट्टनम के युद्ध में, श्रीरंगपट्टनम के युद्ध में। इसके बारे में जानते हैं, टीपू सुल्तान कभी भी सहाय कभी भी सहायक संधि के लिए तैयार नहीं हुआ। अतः जो गवर्नर जनरल लॉर्ड वेलेजली ने टीपू सुल्तान पर फ्रांसीसी के साथ मिलने पर आ, मिलने का आरोप लगा करके सत्रह सौ निन्यानवे में चतुर्थ आंग्ल मैसूर की युद्ध की घोषणा कर दी। नौ मई सत्रह सौ निन्यानवे सॉरी चार मई सत्रह सौ निन्यानवे को अपनी राजधानी श्रीरंगपट्टनम की रक्षा करते हुए टीपू सुल्तान वीरगति को प्राप्त हुए। ये भी कभी अपने आप को समर्पित नहीं करने वाले थे और अच्छा है अपनी वीरगति को प्राप्त करें। ऐसे भी शरीर एक दिन ख़त्म ही होता है, अगर लड़ते जा चले जाते हैं किसी के लिए, देश की सेवा के लिए चला जाता है तो सबसे अच्छी बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। उन्नीस नंबर, bihar में जनसंख्या की दृष्टि से निम्न जिला सबसे बड़ा जिला रहा है। जनसंख्या की दृष्टि से पटना सबसे ज़्यादा है, सबसे कम है आपका अरवल, आप बता सकते हैं। शिक्षा के अगर मैंने bihar जी में इसको डिटेल से पढ़ाया है, इसका पीडीएफ मेरे पास पंद्रह चैप्टर का उपलब्ध है। अगर आप लेना चाहते हैं तो हमें कॉन्टैक्ट कर लीजिएगा, कॉन्टैक्ट नंबर आपको दिया गया है।
तो बिहार जीके में मैंने बताया है सबसे शिक्षित राज्य आपका जो है रोह जिला जिसको कहते हैं रोहतास है, और सबसे कम जो शिक्षित है वो आपका पूर्णिया है, ठीक है। चलिए, इसमें आपका सबसे ज़्यादा जनसंख्या और सबसे ज़्यादा अमीर जिला यही है पटना, मैंने इसमें बताया था। सबसे गरीब जिला आप बता सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, ट्वेंटी नंबर। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध किस संधि के तहत है हुआ था? द्वितीय आंग आंग्ल मैसूर युद्ध, तो बार बार रिपीट कर रहा हूँ ताकि आपको क्वेश्चन याद हो जाए। ये आपका यहाँ हो जाएगा आंसर मैंगलोर, मैंगलोर। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध मैंगलोर की संधि सत्रह सौ चौरासी ईस्वी के तहत समाप्त हुआ। यह संधि अंग्रेज सेनापति आयरकुट और टीपू टीपू के बीच हुई। इसके तहत दोनों एक दूसरे से विजित प्रदेश लौटा दिए। जो भी प्रदेश एक दूसरे से युद्ध के दौरान हुआ था तो एक दूसरे को लौटा दिया। दूसरी तो यही क्वेश्चन था, द्वितीय आंग्ल मैसूर की संधि के तहत हुआ तो मैंगलोर की संधि के तहत हुआ। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन हिंद महासागर तटीय क्षेत्रीय सहयोग संघ आई ओ आर ए का सदस्य नहीं है? तो ऑप्शंस आपको दिख रहा होगा, तो इसमें आपको बता देता हूँ। ट्वेंटी वन का है अफगानिस्तान नहीं है, बाकी है बांग्लादेश है, मॉरिशस है, भारत भी है। अफगानिस्तान हिंद महासागर द्वीप संघ जिसको फुल फॉर्म है आई ओ आर ए का, हिंद महासागर तटीय क्षेत्रीय सहयोग संघ का सदस्य नहीं है। इसमें कुल इक्कीस सदस्य हैं जिसमें जिसकी स्थापना मार्च उन्नीस सौ संतानवे में हुई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में, डेथ वैली किस देश से संबंधित है? डेथ वैली आपका आंसर है डेथ वैली बाईस नंबर का डी, संयुक्त राज्य अमेरिका, यूएसए, संयुक्त राज्य अमेरिका। चलिए, डेथ वैली राज्य अमेरिका में स्थित है, जो कि जहाँ वहाँ का सबसे गर्म और नीचा स्थान है, गर्म और नीचा स्थान है। निम्नलिखित में से कौन ब्रिक्स से जुड़ने वाला पांचवा देश है? सबसे जो लास्ट में अक्षर है वही होगा, जो कि एस है, यानी साउथ अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका जी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन में ज़्यादा दम नहीं है तो ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे। इसका पूरा जो है ब्रिक्स के कहाँ पर क्या है मैं बता देता हूँ। ब्रिक्स से जुड़ने वाला पांचवा देश जो है जिसका ब्रिक्स का स्थापना दो हज़ार छः में हुई थी। इसके सदस्य देश जो है ब्राज़ील है, रूस है, इंडिया, चीन और फिर चाइना है, उसके बाद साउथ अफ्रीका। आल्प्स पर्वत किस महाद्वीप में स्थित है? आल्प्स पर्वत आपका है यूरोप में स्थित है। कहाँ पर है? तो यूरोप में स्थित है। आल्प्स पर्वत तो यूरोप की सबसे बड़ी पर्वतमाला है। यह दक्षिण पूर्व से पूर्व की ओर पर्वत श्रेणी जो लगभग ग्यारह सौ मीटर का है। कितने? ग्यारह सौ मीटर लंबी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, पच्चीस नंबर क्वेश्चन। ग्रीन हाउस प्रभाव से में कौन सी गैस सर्वाधिक भाग लेता है? तो अगर वीडियो अच्छी लगी लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। जानते हैं ग्रीन हाउस प्रभाव में कौन सी गैस का सर्वाधिक भाग रहा? तो आपके ऑप्शन है जलवाष्प, ओजोन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन। तो इसके आंसर हो जाएंगे जलवाष्प। रीजन क्या है मैं बता देता हूँ। ग्रीन हाउस प्रभाव में सर्वाधिक प्रभाव है गैस जो रहता है कार्बन डाइऑक्साइड, जिसको सी ओ टू कहते हैं, क्योंकि इसकी मात्रा सर्वाधिक है। किंतु जलवाष्प ग्रीन हाउस गैस के प्रभाव में वृद्धि करने वाला एक प्रभावशाली कारक है। भारत के किस भाग में नहर सिंचाई पद्धति सबसे अधिक प्रचलित है? नहर जो आपका है सबसे प्रचलित है उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा प्रचलित है। नहर सिंचाई पद्धति सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश में प्रचलित है। इसके बाद भारत के अन्य राज्यों में सिंचाई का क्रम इस तरह से है। उसके बाद पंजाब आता है, फिर हरियाणा, फिर आंध्र प्रदेश, उसके बाद आता है bihar का नंबर। bihar का नंबर चौथे नंबर पर आता है, ठीक है। पश्चिम बंगाल, फिर राजस्थान। नहरों द्वारा 32% सिंचित क्षेत्र पर सिंचाई सुविधा उपलब्ध कराई जाती है। नलकूपों, कुओं द्वारा 57% भाग पर सिंचित होती है। तो ये कृषि से संबंधित है क्वेश्चन। भारत के किस भाग में नहर सिंचाई पद्धति सबसे अधिक है? तो क्वेश्चन आप बता दीजिएगा आंसर उत्तर प्रदेश। चौथे नंबर पर bihar का नंबर आता है। उत्तर प्रदेश के बाद कौन कौन सा आता है मैंने बताया अभी। उत्तर प्रदेश के बाद पंजाब आता है, फिर हरियाणा, फिर आंध्र प्रदेश, उसके बाद bihar। ओके, चौथे नहीं पाँचवें नंबर पर आ जाएगा ना, नहीं चौथे नंबर पर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा गलत है, गलत गलत बनाया गया है? तो इसका आप देख लीजिए। कोयला परियोजना कहाँ पर दिल्ली दिख रहा है? महाराष्ट्र, शरावती दे रहा है कर्नाटका, बालीबेला परियोजना उड़ीसा, सबरी सबरीगिरी परियोजना आपका गुजरात दिखा रहा है। तो ये आपका गलत है। सबरी परियोजना जो है इसकी उत्तर प्रदेश में प्रचलित है। ये जो सब नहर सिंचाई, ओके एक मिनट आ जाएगा डी। सबरीगिरी गुजरात में नहीं बल्कि ये केरल में है। कहाँ पर है? केरल में, ठीक है, केरल, सबरी केरल में। बाकी सारे जगह सही है। कोयला आपका महाराष्ट्र में, कोय, कोयना कोयना आपका महाराष्ट्र में, शरावती आपका कर्नाटका में है, बालीवेला बालीमेला उड़ीसा में है और सबरी सबरीगिरी आपका केरला में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। 28 नंबर क्वेश्चन। वीडियो अच्छी लगी लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि नेक्स्ट वीडियो जब डालेंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिल सके। मैं इतना PRACTICE SET आपको करा दूंगा एग्जामिनेशन से पहले आपको, ताकि आप जब भी कंपटीशन एग्जाम जब आप देने जाएंगे 1 टू 5 के लिए कंपटीशन ज़्यादा है तो धुआं धुआं आप क्वेश्चन उड़ाना है, 80 नंबर आपका जरूर आएगा। चलिए नेक्स्ट है 28 नंबर क्वेश्चन। भारत में सिंचित क्षेत्र के सबसे अधिक भाग पर खेती होती है, कहाँ पर, कौन सी खेती होती है? तो आपका आंसर है गेहूं की खेती होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। इसके विस्तार में अगर जाएंगे तो ज़्यादा टाइम लगेगा। भारत में पीली क्रांति का संबंध किससे है? पीली क्रांति का संबंध आपका है इससे तिलहन के उत्पादन से संबंधित है। तिलहन के उत्पादन से संबंधित है। बी आ जाएगा 29 का आंसर। भारत में पीली क्रांति का तिलहन से संबंधित है। इसकी शुरुआत मुख्य रूप से 1986 में मानी जाती है। रबी और खरीफ फसल समय तिलहनों की खेती की जाती रही है। सरसों रबी की फसल के, जबकि मूंगफली खरीफ फसल के रूप के मुख्य फसल हैं। खरीफ फसल के मुख्य कौन सा है? तो मुख्य मूंगफली है। तिलहन उत्पादन में मध्य प्रदेश और राजस्थान, गुजरात का प्रमुख स्थान है। ठीक है, ये सारी चीज़ें एक्स्ट्रा फैक्ट के रूप में आप जान सकते हैं। दोबारा मैं बता देता हूँ, भारत में पीली क्रांति तिलहन के उत्पादन से संबंधित है। भारत में पीली क्रांति का संबंध तिलहन के उत्पादन से संबंधित है। इसकी शुरुआत उन्नीस सौ छियासी में हुआ था। रबी और खरीफ फल दोनों फसल समय में तिलहनों की खेती की जाती है। सरसों रबी के प्रमुख फसल है। सरसों जो है रबी फसल की प्रमुख फसल है, रबी की सरसों। और मूंगफली जो है खरीफ फसल की प्रमुख फसल है। सबसे ज़्यादा कहाँ पर हो जाता है? तो मध्य प्रदेश में, फिर राजस्थान, फिर गुजरात में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी खरीफ फसल की प्रमुख फसल नहीं है? खरीफ फसल की प्रमुख फसल नहीं है, अभी मैंने बताया था। खरीफ फसल की गेहूं जो है खरीफ फसल नहीं है, बाकी सारे खरीफ फसल हैं। गेहूं इसमें आंसर आ जाएगा बी, बाकी सारे खरीफ फसल हैं। खरीफ फसल में चना, चावल, गन्ना, कपास, ज्वार, बाजरा, मक्का। और रबी फसल में कौन कौन से आते हैं? तो गेहूं, चना, जौ, सरसों, अलसी, अलसी फसल ये सारी उगाई जाती है। जो भी चीज़ें हैं जैसे खरीफ में जितने भी चीज़ें फल जैसे चावल, गन्ना, कपास, ज्वार, बाजरा, मक्का, ये सब में पानी की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। गेहूँ में जैसे रबी फसल में है गेहूँ, चना, सरसों, तिल, अलसी में थोड़ा सा कम पड़ता है as compare to this one. Next, निम्न राज्यों में से किस राज्य में सबसे ज़्यादा चाय के बागवान हैं? तो इसमें पूछने वाली बात नहीं है, इसमें आप ए आंसर मारिए, असम मारिए और आगे बढ़ते चल जाइए। ये फ़ायदा होता है कि जी के पढ़ने से कि आपको दस सेकंड बीस सेकंड में आप आंसर लगा लेंगे। अगर मैथ्स रीजनिंग के कंपेरिजन अगर आपको आता है तो टाइम बच जाएगा, नहीं आता है तो आपको वहाँ पर बैठे रहने से कोई फ़ायदा नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर जाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा ऊर्जा गैर परंपरागत स्रोत नहीं है? तो सौर ऊर्जा और प्राकृतिक ऊर्जा, वायु ऊर्जा, ज्वार ऊर्जा, ज्वार शक्ति। तो बिल्कुल ही थर्टी टू का आंसर आपका होगा प्राकृतिक ऊर्जा, जो कि है कौन सा गैर परंपरागत नहीं है, स्रोत नहीं है, तो बिल्कुल है तो ऑप्शन बी है। गैर परंपरागत स्रोत के तहत जैसे सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, भूतापीय ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा, बायोगैस आदि आते हैं, जबकि परंपरागत स्रोत में आते हैं जैसे परंपरागत स्रोत में कोयला, प्राकृतिक गैस, पेट्रोलियम आदि आते हैं। इस प्रकार स्पष्ट है कि प्राकृतिक गैस जो है गैर परंपरागत स्रोत नहीं है। नेक्स्ट पर आते हैं, ऊर्जा का वह स्रोत जो सबसे कम भूमंडलीय तापमान बढ़ाता है, तो आपका ऑप्शन दिख रहा है तो आंसर आ जाएगा इसमें भूतापीय, भूतापीय ऊर्जा, भूतापीय ऊर्जा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नीलगिरी पर्वत पहाड़ी में पेड़ की समान जाति है, पेड़ की समान जाति है आपका यूकेलिप्टस का, यूकेलिप्टस का। ये आपका यूकेलिप्टस पेड़ नीलगिरी पहाड़ियों में बहुत बहुत मात्रा में पाई जाती है। भूमि से अत्यधिक जल को अवशोषित अवशोषित करने के कारण इसे आतंकवादी वृक्ष भी कहते हैं। इसे आतंकवादी वृक्ष भी कहते हैं। किसको? यूकेलिप्टस को, यूकेलिप्टस को। भारत के निम्नलिखित क्षेत्रों में से कौन सा चीड़ के वनों के सम, वनों से संबंध है? तो आपके ऑप्शंस दिख रहे हैं, तो इसका आंसर आ जाएगा उत्तराखंड। उत्तराखंड। चीड़ के वृक्ष हिमालय की पहाड़ी ढालों और शिवालिक की पहाड़ी पर सात सौ से लेकर पंद्रह सौ मीटर की ऊंचाई पर खूब उगते हैं। पश्चिमी क्षेत्र में कश्मीर से भू पूर्व में भूटान तक इसका विस्तार है, इसका पूर्व में भूटान तक विस्तार है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी सिक्स नंबर पर चलते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आप भूल ना जाए दोबारा आपको वीडियो आपको अगर इस तरह का चाहिए तो। नेक्स्ट है thirty six number question, thirty six, Bharat में कब से रुपया चालू खाते पर पूर्ण रूप से परिवर्तनीय हो गया है? पूर्ण रूप से परिवर्तनीय हो गया है तो आपका आंसर हो जाएगा नाइन्टी फोर, उन्नीस सौ चौरानवे से। भारत में सन उन्नीस सौ चौरानवे में चालू खाते पर रुपये को पूर्ण पूर्ण परिवर्तनीय बना दिया गया है। चालू खाते पर पूर्ण परिवर्तनीय का अर्थ है वस्तुओं एवं सेवाओं का आयात निर्यात पर कोई प्रतिबंध ना होना। जैसे कि चालू खाता है, इसका मतलब करंट अकाउंट जिसको कहते हैं। एक सेविंग अकाउंट होता है, जब आप एक सैलरी अगर आपका जॉब करते होंगे तो पता होगा, जब आपका फर्स्ट टाइम जॉब लगेगा तो सेविंग अकाउंट खोला जाएगा जिसको सैलरी अकाउंट कहते हैं। सेविंग अकाउंट अगर आपका सैलरी नहीं आती है दो तीन महीने तो वो सेविंग में कन्वर्ट हो जाती है। करंट अकाउंट जनरली बिजनेसमैन जो कि डेली परिवर्तन के लिए आयात निर्यात के लिए यूज करते हैं, यानी कि खरीद बिक्री के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन। चलिए, फर्मों पर द्वारा बाहरी अन्य फर्मों लोगों को उनकी वस्तुओं और सेवाओं के उपयोग के लिए किया जाने वाला भुगतान क्या कहलाता है? तो आपके ऑप्शन है वास्तविक आर्थिक लागत, बहिर्निर्मित, अंतर्निहित। आपका थर्टी सेवन का आंसर है बहिर्निर्मित कहलाते हैं, बहिर्निर्मित कहलाते हैं। बहिर्निर्मित लागत अन्य फर्मों और लोगों को किया गया प्रत्यक्ष भुगतान होता है, जिसे मजदूरी, वेतन का भुगतान और इन लागतों को दस्तावेजों में दर्ज किया जाता है। ठीक है, आप समझ रहे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस कर को संघ द्वारा लगाया जाता है लेकिन उसका उगाहन राज्य सरकार द्वारा किया जाता है? जैसे कि सेवा कर, स्टाम्प शुल्क या फिर संपत्ति कर या यात्री एवं मालवाहक शुल्क। तो इसका आंसर हो जाएगा थर्टी एट का स्टाम्प शुल्क। स्टाम्प शुल्क जो है ये संघ द्वारा लगाई जाती है, लेकिन इसका उगाहन या वितरण राज्यों में होता है। ये आपका संघ द्वारा, संघ मतलब कि सीधे सेंटर समझ लीजिए, सेंटर द्वारा लगाया जाता है। जैसे कि जैसे कि जीएसटी, जीएसटी सेंटर का भी लगता है और राज्य का भी लगता है। चलिए, तो इसका आंसर हो जाएगा क्या, संघ किस द्वारा, संघ द्वारा, लेकिन उसका उगाहन आपका राज्य द्वारा यानी चालन किया जाता है, है राज्य सरकार द्वारा। तो वो है स्टाम्प ड्यूटी लगता है।
चलिए नेक्स्ट है, मुद्रास्फीति आती है जब समग्र आपूर्ति क्या होता है? तो ऑप्शंस आपके इस तरह से दिख रहे हैं। कर दीजिएगा, साथ में बेल घंटी और अपने दोस्त फ्रेंडों को शेयर कर दीजिएगा ताकि हम और ज़्यादा से तेज़ी से वीडियो बना पाएँ। मोटिवेशन मिलेगा आप लोग के शेयर करने से, और ताकि इस जीके के साथ साथ मैथ्स और currentaffairs भी हम जल्दी स्टार्ट कर दें। मैं मैथ्स ऑलरेडी स्टार्ट कर चुका हूँ, रीजनिंग currentaffairs भी स्टार्ट कर दें, क्योंकि 20 से 25 क्वेश्चन आपको currentaffairs से आएगा। मुद्रास्फीति आती है जब समग्र आपूर्ति क्या होती है? तो आपका आंसर है आपका समग्र आपूर्ति मांग समग्र मांग से कम हो, यानी कि आंसर बी, आंसर बी हो गया। ठीक है, मुद्रास्फीति जब आपूर्ति में कमी हो और मांग में अधिक अधिकतम वृद्धि होती है, यानी आपूर्ति कम हो गया और मांग ज़्यादा हो गया, और जब कुल आपूर्ति कुल मांग से कम हो तो मूल्य बढ़ जाती है। जब ऐसा क्या होता है, जैसे कि अगर, अगर मान लीजिए अभी क्या है, टमाटर का मूल्य बढ़ा हुआ है, रीजन क्या है, दो सौ रुपये, डेढ़ सौ रुपये इस तरह से बढ़ रहा है, क्योंकि उसकी पूर्ति कम हो रही है, उसका डिमांड, उसका प्रोडक्शन कम हो रहा है। अगर प्रोडक्शन ज़्यादा ज़्यादा से होना शुरू हो जाएगा तो फिर माल का रेट कम जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। चालीस नंबर क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, बैंक में लोकपाल की भूमिका क्या होती है? क्या होती है? तो आपका है ग्राहकों की शिकायत को तेज़ी से निवारण और गुणवत्ता को उपलब्ध कराना, यही हो जाएगा आंसर। ठीक है, बाकी आप पढ़ लीजिएगा, आपको स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, फोर्टी वन नंबर, क्योंकि नाइन्टी क्वेश्चन करना है इसी वीडियो में, पूरे पूरे वीडियो को। गठबंधन सरकार के बारे में निम्न में से कौन सा सही है? आप बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में कि किस तरह से मैं पढ़ाऊँ आपको, किस तरह से अच्छा लगेगा, पूरा डिस्क्राइब करके कमेंट आप कर दीजिएगा। एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ चाहिए या फिर कोई सिर्फ क्वेश्चन आंसर करके लाएं, या फिर हम ये भी कर सकते हैं ऑलरेडी टिक कर करके लाएं और नब्बे क्वेश्चन आपको तीस मिनट में या बीस मिनट में टोटल कंप्लीट कर दें। तो जैसा बताइएगा हम उस तरह से आपको कर देंगे, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। चलिए, गठबंधन सरकार के बारे में निम्नलिखित से कौन सा सही है? तो आपका शक्तियों के दो या अधिक शक्तियों के शक्ति दलों के बीच में साझा करना गठबंधन सरकार के बारे में ये सही है। बाकी देख लीजिए, जैसे कि साझा का शक्तियों को विभिन्न स्तरों पर साझा करना ये नहीं होता है, शक्तियों को विभिन्न सामाजिक के बीच में साझा करना, इनमें से कोई नहीं था, आपका सी आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, फोर्टी टू नंबर, किस प्रकार की सरकार निःशुल्क एवं निष्पक्ष चुनाव द्वारा चुनी जाती है और वर्तमान सरकार को अपना शासन खोने की प्रबल संभावना संभावना रहती है? लोकतांत्रिक, निरंकुश, राजकीय, सत्ताधार, सत्तावादी। तो इसमें आपका फोर्टी टू का आंसर आ जाएगा लोकतांत्रिक, जैसे कि भारत की सरकार है लोकतांत्रिक, अगर आपके सीट आपका आपके ग्रुप का या फिर आपके जैसे कि बीजेपी हो गया, कांग्रेस हो गया, उसके पास ज़्यादा एम एम पी आ जाते हैं तो आप बन सकते हैं प्रधानमंत्री, अपना प्रत्यक्ष रख सकते हैं, अपना पक्ष रख करके सरकार को गिरा सकते हैं। और ऐसा हुआ भी है, bihar में कई बार हुआ है। चलिए, भारत में प्रत्यक्ष लोकतंत्र का क्या उदाहरण है? प्रत्यक्ष लोकतंत्र का आपका ऑप्शंस ऊपर में, तब तक वीडियो को लाइक करके सब शेयर कर दीजिएगा। जिसे कि ऑप्शंस है जिला पंचायत, नगर पंचायत, ग्राम पंचायत या क्षेत्र पंचायत। तो आपका आंसर हो गया फोर्टी थ्री का सी, ग्राम पंचायत। 43 का ग्राम पंचायत, ग्राम सभा, सॉरी ग्राम सभा जब 43। तो ग्राम सभा प्रत्यक्ष लोकतंत्र का उदाहरण है, जिसमें से ग्राम स्तर पर लोगों द्वारा ग्राम सभा की कार्यवाही में प्रत्यक्ष रूप से भाग लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। लोकतांत्रिक सभा संस्थाओं के विकास में निम्न में से क्या आवश्यक है? निम्न में से क्या आवश्यक है? तो व्यक्तिगत अधिकारों का सम्मान करना। निम्न में से क्या अधिकार है? तो व्यक्तिगत अधिकार करना, ठीक है। लोकतांत्रिक सभाओं में विकास में व्यक्तिगत अधिकारों के प्रति सम्मान बहुत आवश्यक है। अब्राहम लिंकन के अनुसार लोकतंत्र वो लोगों की सरकार जिसे जन, जनता की जनता द्वारा जनता के लिए चुना जाता है। ये अब्राहम लिंकन का शब्द है जो कि पॉलिटी में बहुत बार रिपीट होता है। आप जब पढ़ेंगे हम पॉलिटी तो आपको बताएंगे आपको डिटेल से। लोकतांत्रिक जो है, लोकतांत्रिक संस्थाओं के विकास में निम्न में से कोई आवश्यक है? तो कृषि व्यवस्था नहीं है, एक दलीय व्यवस्था नहीं है, सशस्त्र सेना भी नहीं है, बल्कि क्या है, व्यक्तिगत अधिकारों का सम्मान होना चाहिए, ये जरूरी है, ये आवश्यक है। तो इसलिए इसमें कहा गया है, अब्राहम लिंकन का शब्द भी दोबारा बोल देता हूँ, लोकतंत्र लो, लोगों की सरकार है जिसे जनता की जनता द्वारा जनता के लिए चुना जाता है। किसके लिए? हमारे लिए चुना जाता है। जैसे अभी bihar सरकार है वो हमारे लिए है, वो हमारे मुख्यमंत्री हैं, लेकिन मुख्य कार्यकारी या मुख्य सेवक भी हम कर सकते हैं। किस वर्ष तक, लेकिन वैसा होता नहीं, वो लोग खुद को अपने आप को क्या पता नहीं, एक अंगूठा छाप आकर के हम प्रशासन करते हैं, वो that's not a good things. इसका अब आप बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में। किस वर्ष तक भारत में एक पार्टी का प्रभुत्व था? तो एक पार्टी का प्रभुत्व जिसको कह सकते हैं, किस वर्ष तक था, आपको पता है किस कौन से पार्टी का था, तो आपको ऑप्शंस हैं 77 तक, 1977। भारत के स्वतंत्र होने के बाद ले लेकर के 97 तक भारत में कांग्रेस पार्टी का शासन रहा था। 77 में जनता दल की सरकार बनने के बाद यह सिलसिला थम गया और अभी तो पूरा अच्छे तरह से 10 साल से थमा हुआ है और आने वाले टाइम में शायद भी थम जाए। भारत और पाकिस्तान के बीच शिमला संधि पर हस्ताक्षर किए जाने का वर्ष कब है, कब किया गया था? शिमला संधि आपका 46 का आंसर आ जाएगा 1972 में, 1972 में। शिमला समझौता भारत और पाकिस्तान के बीच में शिमला में 2 जुलाई 1972 को हुआ, जिसमें भारत के प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी और पाकिस्तान के प्रधानमंत्री जुल्फ़िकार अली भुट्टो, जुल्फ़िकार अली भुट्टो इस समझौते पर हस्ताक्षर किए और ये समझौता 1971 में पाकिस्तान, भारत और पाकिस्तान के युद्ध के बाद हुआ। उन्हें इकहत्तर के बाद शिमला समझौता के रूप में 72 में हुआ। मंडल आयोग रिपोर्ट किससे संबंधित है? तो ऑप्शन आपके, आपके हैं ए बी सी डी। आप बताइए, सीधे मैं आंसर बताता हूँ, टाइम बचाने है क्योंकि ज़्यादा क्वेश्चन करना अनपिछड़े, अनपिछड़े वर्गों से।
आपके 47 का अनपिछड़े वर्गों से। 1979 में जनता पार्टी की सरकार, जिसके प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई थे, ने जो सामाजिक और शैक्षणिक शैक्षणिक रूप से पिछड़ों के लिए बीपीएल, बीपी हाँ बीपी मंडल की अध्यक्षता में आयोग गठित किया, जिसे मंडल आयोग के नाम से भी जाना जाता है। इस आयोग ने अपनी रिपोर्ट में पिछड़े वर्गों के लिए शैक्षणिक संस्थाओं और नौकरियों में 27% आरक्षण की सिफारिश की, जिसमें ओबीसी आते हैं। चलिए इसमें भी दो लेयर बन गया, ओबीसी में दो बेटा बन गया, जिसको कह सकते हैं क्रीमी लेयर और नॉन क्रीमी लेयर। चलिए नेक्स्ट है 48 नंबर, इस किस राज्य के अंदर बोडोलैंड प्रादेशिक प्रादेशिक परिषद बीटीसी एक स्वायत्तशासी निकाय बनाया गया था? तो आपके ऑप्शन है, आपको सीधे मैं आंसर बताता हूँ, इसमें आंसर आ जाएगा असम। किस राज्य में बनाया गया था? तो किस राज्य के अंदर है? तो असम के। असम राज्य के अंदर बोडोलैंड प्रादेशिक परिषद, जिसको कहते हैं बीटी बीटीसी स्वायत्तशासी निकाय फरवरी 2003 में बनाया गया था, फरवरी 2003 में बनाया गया था। भारत में वर्ष 2009 में निम्नलिखित में से में से किस उच्च न्यायालय ने समलैंगिक संबंधों को कानूनी करार दिया गया? समलैंगिक संबंधों को किस राज्य ने करार दिया गया है, दिया था? तो उन्नीस दिल्ली ने, दिल्ली सरकार ने। जुलाई 2009 में दिल्ली उच्च न्यायालय द्वारा दो वयस्कों के बीच यौन संबंधों की धारा 377 के तहत, किसमें धारा आपको आर्टिकल 377 थ्री डबल सेवन, ठीक है, थ्री डबल सेवन सात सात चौदह एक तीन अट्ठारह उन्नीस चौदह तीन सत्रह, ओके सत्रह, यानी कि सत्रह होने के बाद टोटल, यानी जब वो युवक हो जाता है, अठारह प्लस हो जाता है, तो वो समलैंगिक संबंध बना सकता है, लड़का लड़का के साथ संबंध बना सकता है, लड़की लड़की को निरपराध करा दिया गया है। लेकिन सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा दिसंबर 2013 में इस फैसलों को रोक दिया गया और फैसला दिया गया कि धारा तीन सौ सतहत्तर में संशोधन करने के पश्चात ही ऐसा हो सकता है। चलिए क्वेश्चन है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर 2000 भारत में सांप्रदायिकता के विकास का मुख्य कारण क्या है? ऑप्शंस आपके ए बी सी डी आपको दिख रहा है, तो इसका आंसर मैं तो बता देता हूँ। आंसर है आपका ए, अल्पसंख्यकों अल्पसंख्यक मौसम समूहों का सम शैक्षणिक और आर्थिक पिछड़ापन, शैक्षणिक और आर्थिक पिछड़ापन। नेक्स्ट, क्रायोजेनिक विज्ञान किससे संबंधित है? क्रायोजेनिक विज्ञान आपके हैं निम्न ताप ताप से, निम्न ताप से क्रायोजेनिक विज्ञान के भौतिक विज्ञान की वह शाखा है जो न, कम तापमान पर पदार्थ के उत्पादन और पदार्थों के व्यवहार से संबंधित है, क्रायोजेनिक। ओके, नेक्स्ट, क्या कारण है कि व्यक्ति चट्टान पर प्रहार करते हुए चोटिल हो जाता है? तो आपका ऑप्शन है जड़त्व, वेग, प्रतिक्रिया, गति। तो इसका है आंसर आ जाएगा प्रतिक्रिया, क्योंकि न्यूटन थर्ड लॉ के अनुसार जो होता है क्रिया के समान एवं विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है। Every action and reactions in the same direction. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। 53, निम्नलिखित में से किस, निम्नलिखित में से सूर्य के प्रकाश का कौन सा भाग कुकर और सौर कुकर को गर्म करता है? तो अगर वीडियो अच्छी लगे लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। तब तक मैं आपके सामने ऑप्शन प्रस्तुत करता हूँ। तो ऑप्शन आपके सामने इस तरह से रहेगा ए बी सी डी। तो इसका आंसर जवाब मिल जाएगा 53 का है सी, अवरक्त किरणें के कारण होती है। अवरक्त किरणें सूर्य के प्रकाश की अवरक्त किरणें किसी भी वस्तु को गर्म करने के लिए जिम्मेदार होती है, इसलिए अवरक्त किरणें और कुकर को गर्म करती है। अवरक्त किरणें सौर कुकर को गर्म करती है। चलिए, नाभिकीय रिएक्टर को शीतक, शीतलक के रूप में निम्न में से कौन सा, किसका प्रयोग किया जाता है? निम्नलिखित में किसका प्रयोग किया जाता है नाभिकीय रिएक्टर में शीतलक के लिए, यानी ठंडा करने के लिए? तो ऑप्शन है जल, यूरेनियम, ग्रेफाइट, बोरोन, बोरोन। तो इसका आंसर हो जाएगा जल का उपयोग किया जाता है। नाभिकीय रिएक्टर में शीतलक का एक तंत्र है जिसका प्रयोग रिएक्टर को द्वारा उत्पन्न ऊर्जा को विद्युत जनरेटर में परिवर्तित करने हेतु किया जाता है। नाभिकीय रिएक्टर में जल को शीतलक के रूप में प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट, जो लोहे पर जंग लगने के लिए निम्नलिखित में से कौन से कारक उत्तरदायी होते हैं? तो आपके ऑप्शंस दिख रहे हैं, तो आपके आंसर आपके हो जाएंगे 55 का जल और ऑक्सीजन और जलवाष्प। ऑक्सीजन और जलवाष्प, अगर ऑक्सीजन नहीं होगा तो उसमें ना तो वो जंग लग पाएगा और जलवाष्प की जरूरत है, जलवाष्प, ठीक है। तो इसका मैं थोड़ा सा पढ़ देता हूँ। जंग लगने के लिए ऑक्सीजन और जलवाष्प और जलवाष्प दोनों की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट 57 नंबर पर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी धातु के यशद यशद दहे यशद लेपन यशद लेपन में प्रक्रिया में प्रयोग करते हैं? यशद लेपन में प्रक्रिया में प्रयोग करते हैं। तो आपका आंसर आ जाएगा जिंक। जिंक का प्रयोग किया जाता है। जिंक का प्रयोग इस लेपन की क्रिया जो लोहे पर जिंक धातु की परत का आवरण किया जाता है, जिस जिससे लोहे का जंग लगने से बचाव किया जाता है। मतलब सिंपल से यशद लेपन एक थोड़ा कठिन वर्ड है, मतलब धातु को अगर जंग लगने से बचाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो सिंपल भाषा में जो कि फिजिक्स में आप पढ़े होंगे तो जिंक का प्रयोग करते हैं, जिंक के लेपन का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सामान्य वयस्क मनुष्य में लाल रक्त कोशिका की गिनती की गिनती संख्या कितनी है? तो आपका गिनती की संख्या है 4.5 मिलियन, यानी 4.5 मिलियन का मतलब होता है लाख, ठीक है, मिलियन का मतलब होता है लाख। चल, मानव रक्त का पीएच वैल्यू कितना है? मानव रक्त का 57 का आपका है, 58 का मानव रक्त का पीएच वैल्यू आपका है 4.7, 4.7, ओके। इसमें उदासीन और क्षारीय, अम्लीय, ये सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए। मूत्र का क्या होता है या एसिडिक एसिड का क्या होता है, ये सारी चीज़ें आपको जब बायोलॉजी पढ़ेंगे तो अच्छे से रिवाइज करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 58, 59 नंबर क्वेश्चन, ये अब फिर सेवन पॉइंट फोर है तो मतलब ये क्षारीय है। जब सेवन से ऊपर होता है क्षारीय होता है, सेवन से नीचे होता है तो अम्लीय होता है, वो मतलब पहले आएगा, छः मतलब बाद में आएगा, ठीक है, और उदासीन होता है सेवन पर। पीयूष ग्रंथि शरीर में कहाँ अवस्थित होती है? तो ऑप्शन हृदय के नीचे, मस्तिष्क के नीचे, गले में, उदर में। इसका आंसर जवाब आपको मिल गया होगा, आपका मस्तिष्क के नीचे होता है। पीयूष ग्रंथि आपका कहाँ होता है? मस्तिष्क के नीचे। पीयूष ग्रंथि अंतःस्रावी ग्रंथि सबसे छोटी ग्रंथि है जो कि मस्तिष्क के नीचे स्थित अवस्थित होता है। पीयूष ग्रंथि के दो भागों में अग्र पीयूषी और जिसको एडेनोफाइलोसिस एंड पशु ग्रंथि यानी कि न्यूरोफाइलोसिस में विभाजित होता है। दो ग्रंथि इसके दो भाग होते हैं और इसमें कहाँ पर होता है? मस्तिष्क में होता है, मस्तिष्क के नीचे, ठीक है। जीवित शरीर के भीतर कोशिका और ऊतक, आप देखिए चालीस मिनट का ऑलरेडी वीडियो बना लिया हूँ, जल्दी से कंप्लीट करेंगे। अब जीवित शरीर के भीतर कोशिका और ऊतक की मृत्यु को कहते हैं, क्या कहते हैं? तो आपका अंश सी नेक्रोसिस कहते हैं, नेक्रोसिस कहते हैं। जल्दी पढ़ता हूँ इसको। किसी जीवित शरीर के भीतर कोशिका एवं ऊतक की मृत्यु मृत्यु को नेफ्रोसिस कहते हैं, नेफ्रोसिस कहते हैं। क्या कहते हैं? नेफ्रोसिस कहते हैं। फिर से बोलता हूँ ताकि याद हो जाए यहीं पर। जीवित शरीर के भीतर कोशिका और ऊतक की मृत्यु को क्या कहते हैं? तो नेफ्रोसिस कहते हैं। नेक्रोसिस मैंने गलत लिखा है, नेफ्रोसिस होना चाहिए, ठीक है। ये कोशिका की अनु अप्रतीक्षित अप्रतीक्षित मृत्यु या चोट, संक्रमण और रक्त की आपूर्ति को विफलता के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के कारण, नेक्स्ट क्वेश्चन आप चलते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आप भूल ना जाएं। अभी कर लीजिए, फटाफट कर लीजिए। नेक्स्ट है सिक्सटी सेवन नंबर क्वेश्चन। भारतीय भारतीय स्वतंत्रता स्वतंत्रता आंदोलन के संबंध संदर्भ में उषा मेहता की ख्याति है। उषा मेहता की ख्याति आपके हैं, तो इसके आंसर सीधे मैं बता देता हूँ। वो है पहला, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान गुप्त कांग्रेस रेडियो चलाने हेतु भारतीय, चलिए इसका आंसर आपको मिल गया। उषा मेहता किससे संबंधित है? भारतीय छोड़ो आंदोलन के दौरान गुप्त कांग्रेस रेडियो चलाने हेतु। चलिए नेक्स्ट, भारत छोड़ो आंदोलन में उषा मेहता ने सक्रिय भागीदारी निभाई थी। उषा मेहता उस दल की सदस्यता थी जिसमें जिसने भारत छोड़ो आंदोलन के नेतृत्व के दौरान गुप्त से रेडियो ट्रांसमीटर केंद्र की स्थापना की और भूमिगत कांग्रेस रेडियो का संचालन किया। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं सिक्सटी टू। वर्ष दो उन्नीस सौ बत्तीस में महात्मा गांधी के मरणोपरांत उपवास प्रयाग इसलिए किया कि इसलिए किया कि आप बताइएगा। अगर नेक्स्ट टाइम से आपको वीडियो चाहिए तो इसमें हम टिक लगाकर भी आंसर हम दे सकते हैं। अगर आपको पीडीएफ चाहिए इस तरह से तो जैसा चाहिए आप बता दीजिएगा कमेंट बॉक्स में, अगर आप कमेंट करेंगे तो अच्छा लगेगा। चलिए इसका आंसर है सिक्सटी टू का सी सी लैंग्वेज मैकेलन मैकडोनाल्ड्स ने सांप्रदायिकता अधिनियम कम्युनल अवार्ड की घोषणा की। भारत छोड़ो आंदोलन किसकी प्रतिक्रिया कर, प्रतिक्रिया में प्रारंभ किया गया था? किसके भारत छोड़ो आंदोलन किसके प्रतिक्रिया में प्रारंभ किया गया था? अभी मैंने बताया था आपका क्रिप्स, क्रिप्स प्रभाव के कारण। जो इसका थोड़ा बता देता हूँ। आपके हैं ब्रिटिश प्रधानमंत्री चर्चिल द्वारा भारत में, भारत में राजनीतिक गतिरोध को दूर करने के उद्देश्य से सर स्टीफन क्रिप्स के नेतृत्व में मार्च उन्नीस सौ बयालीस को एक mission भारत भेजा गया। इस mission को उद्देश्य भारतीयों को युद्ध में सहयोग करने हेतु तैयार करना था, परंतु क्रिप्स mission भारत राष्ट्रवादी नेताओं को संतुष्ट नहीं कर सका, क्योंकि इसमें पूर्ण स्वतंत्रता के स्थान पर डोमिनल स्टेट की बात की गई थी। यानी पूरे जो नेता थे यहाँ पर वो पूर्ण स्वतंत्रता चाहते थे, पूरी आज़ादी चाहते थे, लेकिन वो कह रहे थे डोमिनल स्टेट हम देंगे, लेकिन मतलब हम सत्ता मेरे पास ही रहेगी, तुम भी अपना चलाना। प्रांतों के भारतीय संघ से अलग हो, अलग, अलग होने और अलग संविधान बनाने की व्यवस्था की गई, जिस इसे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस तथा गांधी द्वारा अस्वीकार कर दिया गया। अतः क्रिप्स mission की वापसी के पश्चात आठ अगस्त उन्नीस सौ आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को मुंबई के ग्वालियर टैंक मैदान में कांग्रेस कमेटी द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव पारित किया गया। कहाँ पर किया गया था? ग्वालियर टैंक मैदान में, ग्वालियर टैंक मैदान में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। साइमन कमीशन के आने के विरुद्ध भारतीय जन आंदोलन क्यों हुआ था? तो आपको ऑप्शन है इस तरह से दिख रहा है, तो आपको क्यों हुआ था? तो साइमन कमीशन में कोई भी भारतीय सदस्य नहीं थे। उसमें सबसे बड़ी बात थी कि उसमें कोई भी भारतीय सदस्य नहीं था। और ऑप्शन देख सकते हैं 1942 के अधिनियमों के कारण वो कभी भी नहीं चाहते थे। ये सारी चीज़ें हैं। अब इसको मैं डिटेल से बता देता हूँ। ब्रिटिश सरकार द्वारा भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस को पारित करते कर समय घोषणा की गई थी कि इसके सुधार की समीक्षा 10 वर्ष पश्चात की जाएगी, किंतु ब्रिटिश सरकार द्वारा नवंबर उन्नीस सौ सत्ताईस में ही सर जॉन साइमन की अध्यक्षता में भारतीय विधेयक आयोग के गठन की घोषणा कर दी गई। इस, इस आयोग को साइमन कमीशन भी कहा जाता है। भारत में इस, इसका तीव्र विरोध हुआ क्योंकि इस कमीशन में किसी भी भारतीय को सदस्य नहीं बनाया गया था और इसमें यह भी बताया गया था कि किसी को भी हम जब भी चाहेंगे नज़रअंदाज कर करके या फिर उसको जेल डाल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, 65 नंबर क्वेश्चन। इनमें से किसने अप्रैल 1930 में नमक कानून तोड़ने के लिए तंजोर तट पर एक अभियान संगठित किया गया था? तो आपके ऑप्शंस दिख रहे हैं, तो इसके आंसर हैं 65 का बी, 65 का सी गोपालाचारी द्वारा किया गया था। 2 मार्च 1930 को भारत गांधी जी ने वायसराय को एक पत्र लिख कर के ग्यारह सूत्री मांगों का उल्लेख किया गया था। सरकार ने इन मांगों को कोई जवाब न मिलने पर विरोध में बारह मार्च उन्नीस सौ तीस को साबरमती आश्रम से 78 साधकों के यानी अठहत्तर साधकों के साथ गांधी जी ने दांडी के लिए पद यात्रा आरंभ कर दी। कितने लोग थे? तो 78। ठीक है, ये क्वेश्चन आता है। बारह मार्च उन्नीस सौ तीस को साबरमती आश्रम से।
साबरमती आश्रम कहाँ पर है आपको पता है सब। 5 अप्रैल 1930 को उन्होंने दांडी पहुँच करके समुद्र तट समुद्र तट, तट पर नमक बना करके नमक कानून तोड़ा। यह आंदोलन देश के विभिन्न भागों में चलाया गया। सी गोपालाचार्य ने, सी राजा गोपालाचार्य जो कि हैं, ने तंचोर तट पर नमक का सत्याग्रह का नेतृत्व किया। अप्रैल दो उन्नीस सौ तीस को वे पुलिस द्वारा गिरफ्तार कर दिया गया। और ये भी बता देता हूँ, सी गोपालाचार्य जो कि भारत के पहले और अंतिम वायसराय थे, अंतिम वायसराय जो स्वतंत्र भारत के पहले वायसराय जिसको कहते हैं वो है सी गोपालाचार्य। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं 66, सर स्टेफर स्टेफर्ड क्रिप्स की योजना में यह परिकल्पना थी कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद द्वितीय विश्व युद्ध के बाद क्या होगा, तो भारत को डोमिनल डोमिनल स्टेट दे दी दे देनी चाहिए थी। अभी मैंने आपसे डिस्कस किया था द्वितीय विश्व जो कि चल रहा था उन्नीस सौ उनचालीस से चौवालीस के बीच में चला था, तो उनको अगर जो मतलब ये विश्व युद्ध खत्म होगा तो डोमिनल स्टेट का दे दिया जाएगा। चलिए इसके बारे में जानते हैं। भारत में राजनीतिक गतिरोध को दूर करने हेतु ब्रिटिश प्रधानमंत्री चर्चिल द्वारा ये स्टैंड स्टेफर्ड क्रिप्स के नेतृत्व में मार्च 1942 को एक mission भेजा गया था। इस mission में डोमिनल स्टेट्स के साथ एक भारतीय संघ की स्थापना की बात कही और कहा कि यह संघ राष्ट्र मंडल और अन्य अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं के साथ संसाधनों के साथ संबंधों का निर्धारण करने के लिए स्वतंत्र भूमिका निभाएगा। पहले तो आया व्यापार किया, फिर हम पर राज करने लगा दो साल साल, अब कह रहा है मैं ये करूँगा वो करूँगा, चलो हट यहाँ से पकलोल साला अंग्रेज। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं 67। सोचिए अगर अमेरिका की तरह अगर सत्रह सौ छिहत्तर में हम लोग भी आज़ादी को पढ़ा लेते या उस समय हमारे नवाब सब लोग एकजुटता के साथ लड़ते तो 200 साल पहले हम लोग आज़ाद हो जाते हैं, तो कहीं से कहीं और पहुंच जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। वर्ष 1927 की बटलर कमेटी का उद्देश्य क्या था? बटलर कमेटी का उद्देश्य क्या था आपका? ये भारत के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट की शक्तियों को निश्चित करना। क्या था आपका? भारत के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट का निश्चित करना। प्रथम विश्व युद्ध के प्रथम विश्व युद्ध जो आपका 1914 से 18 के बीच में चला था कि में देसी रियासतों ने ब्रिटिश सरकार की सहायता की, उसमें सहायता किया था, अतः दूसरे में सहायता नहीं किया था। और अतः युद्ध के पश्चात भारत में उत्तरदायी शासन के विकास पर योजना बनाई गई। फलतः देसी रियासत और ब्रिटिश सरकार के बीच संबंधों को सुधारने के लिए महसूस की गई। साथ ही ब्रिटिश संप्रभुता को परिभाषित करने की भी जरूरत महसूस की। फलतः 1927 में इस संबंध को इस संबंध में राय देने हेतु बटलर समिति का गठन किया गया। बटलर समिति आपको समझ आ गई अब किससे संबंधित है।
तो उन्होंने 1914 से लेकर अठारह तक जो युद्ध चला था, प्रथम विश्व युद्ध हुआ था, तो वहाँ के रियायती जो थे 1914 से लेकर के रियायतों ने, भारत के रियायतों ने सहयोग किया था। तो इससे संबंधित तो कुछ ना कुछ मनमुटाव आते गए, क्योंकि उन्नीस सौ उन्नीस की घटना हुई, कई घटना हुई जिसमें से ये लोग नाखुश थे। तो इन्होंने एक बटलर कमेटी संबंधित जिसको समिति बनाया गया था, जो कब गठित हुए थे, तो भारत के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट की शक्तियों को निश्चित करने के लिए वो किया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, 68 नंबर क्वेश्चन। बाकी ऑप्शंस आप पढ़ लीजिएगा। आप 68 वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में का व्यापार विवाद अधिनियम, ट्रेड डिस्प्यूट एक्ट जिसको कहते हैं, ट्रेड डिस्प्यूट एक्ट निम्नलिखित में से किसका, अ, किसका उपलब्ध करता था, किसको उपलब्ध करता था? तो आपका अधिकरणों यानी अधिकरणों की प्रणाली तथा हड़तालों पर रोक के लिए, हड़तालों की रोक पर करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। पाकिस्तान का अलग राज्य आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो नो डाउट आपको पता है वो है मोहम्मद अली जिन्ना। ये नल्ला पाकिस्तान के बेटा, नल्ला पाकिस्तान के पहला नालायक बेटा वो था, कौन था? तो मोहम्मद अली जिन्ना। पाकिस्तान ने अलग राज्य बनाने वाले, बनाए जाने का नेतृत्व मोहम्मद अली जिन्ना ने किया था। आगा खान और समीउल्लाह इत्यादि ने मुस्लिम लीग के निर्माण में अपना योगदान दिया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन से प्रसिद्ध भारतीय नेता सीमांत गांधी के रूप में जाने जाते हैं? बहुत बार रिपीट हुए, खान अब्दुल गफ्फार खान, पहला ऑप्शन है, ए ऑप्शन आ जाएगा, खान अब्दुल गफ्फार खान। ठीक है, चलिए इसके बारे में जानते हैं। खान अब्दुल गफ्फार खान भारतीय इतिहास में सीमांत गांधी के रूप में जाना जाता है। इन्होंने गांधी जी द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन चलाने के पश्चात पश्चिमोत्तर में भारत में लाल कुर्ती नामक एक आंदोलन चलाया था। लाल कुर्ती आंदोलन भी इन्हीं से संबंधित है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। इसको सम्मिलित करना है, ये उद्यान है कहाँ कहाँ से आपके आते हैं, जैसे कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, कान्हा नेशनल पार्क आपका आता है कहाँ पर? तो आपका आता है मंडला में। कहाँ पर है? मंडला में। नेक्स्ट आते हैं बांधवल, बांधवल आपका है, बांधवल आपके यहाँ बांधवल राष्ट्रीय उद्यान आपका है शहडोल में, शहडोल में। और नेक्स्ट है आपका माधव राष्ट्रीय शिवपुरी में, माधव राष्ट्रीय शिवपुरी में। और इंद्रावती, इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान है आपका बस्तर में, बस्तर में। चलिए ठीक है, ये सारे विस्तार से मैं आपको बता देता हूँ, एक बार आप सुन लीजिएगा ढंग से। बाणगढ़, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान सरहोल जनपद में है। इसका क्षेत्रफल जो है चार सौ सैंतीस किलोमीटर। फॉसिल्स राष्ट्रीय उद्यान मंडला जनपद में है। इसका क्षेत्रफल पॉइंट टू पॉइंट टू सेवन किलोमीटर है। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान है मंडला में, जो कि है, इसका क्षेत्रफल 940 किलोमीटर है। किस किसली पन्ना राष्ट्रीय उद्यान है आपका पन्ना, जिसको छतरपुर जनपुर में है, इसका क्षेत्रफल 543 किलोमीटर है। माधव राष्ट्रीय उद्यान है जो कि शिवपुरी जनपद में है, इसका क्षेत्रफल से आपको मतलब नहीं है, सबके क्षेत्रफल नहीं पता है। संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान है आपका छत्तीसगढ़ जिसको कहते हैं जनपद में है। इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान है जो कि जनपद में है। सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान आपको होशंगाबाद जनपद में है। और फिर वन बिहार राष्ट्रीय उद्यान भोपाल जनपद में है, ठीक है। पन्ना आपका है उद्यान, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। एशियाई बब्बर शेर, एशियाटिक लायन का निवास कहाँ पर है? तो आपके गिर वन है, कान्हा है, कॉर्बेट पार्क है या दुधवा पार्क है? तो ऑप्शन आपका आएगा गिर नेशनल पार्क। कहाँ पर है? गिर वन में, गिर वन में आपके गिर वन में है। गिर राष्ट्रीय उद्यान जूनागढ़ जिसको गुजरात में अवस्थित है, जो कि एशियाटिक शेर यानी एशियाटिक लायन का निवास स्थान है। एशियाटिक शेर के अलावा यहाँ तेंदुआ, सांबर, चीता आदि वन जीव भी पाए जाते हैं। कान्हा नेशनल पार्क मध्य प्रदेश के मंडला में है और जिम कॉर्बेट जो कि उत्तर, आप उत्तरा, उत्तराखंड में है और दुधवा राष्ट्रीय उद्यान उत्तर प्रदेश के लखीमपुर में, खीरी, लखीमपुर में खीरी में स्थित है। उत्तर प्रदेश का एकमात्र राष्ट्रीय पार्क है जो कि कहाँ पर पड़ता है? अगर क्वेश्चन आए कि उत्तर प्रदेश के एकमात्र लखीमपुर खीरी में कौन सा है, तो दुधवा, ओके, दूध ज़्यादा होता है तो दुधवा, ठीक है। जिम कॉर्बेट उत्तराखंड में है और मंडला आपका, मंडला आपका कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में, ठीक है। सॉरी, कान्हा आपका मध्य प्रदेश में है, मंडला के ज़िले में, ठीक है, कान्हा मंडला के ज़िले में। और आपको बताया कि गिर नेशनल पार्क में एशियाटिक आपका वन पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। मगर और घड़ियाल का संरक्षण कहाँ पर किया जाता है? मगर और घड़ियाल का संरक्षण आपका चंबल और सोन नदी में किया जाता है, चंबल और सोन नदी में। इसमें आपको बताना चाहूँगा कि जो है Bpsc जो का क्वेश्चन है और ये जो है राकेश सर का जो क्वेश्चन है, इसमें ईवीएस का क्वेश्चन बहुत ज़्यादा डाला गया है। ईवीएस यानी कि इन्वायरमेंट साइंस का क्वेश्चन बहुत डाला गया है। चलिए 74 नंबर क्वेश्चन पर बताता हूँ। और वीडियो अच्छी लगी लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल घंटी दबा लीजिएगा ताकि वो नेक्स्ट वीडियो मिलेगा। देखिए कितना आपके लिए मदद करने के लिए, आपके हेल्प करने के लिए इतना मेहनत किया जा रहा है। आदिम जनजाति कोकू मध्य प्रदेश के जिन जिलों, किन जिलों में मुख्यतः पाई जाती है? किन जिलों में आपको मुख्यतः पाई जाती है? 74 का दक्षिण के ज़िले में। कहाँ पर पाई जाती है? तो दक्षिण के ज़िले में पाई जाती है। कोकुर जनजाति, कोकुर कोरबा जनजाति के समकक्ष है। अधिकांश कोरकू जनजाति, कोकू जनजाति होशंगाबाद, पश्चिमी सतपुड़ा, पूर्वी निहारा, बैतुल्ला, छिंदवाड़ा और दक्षिण बरकरार के मैदान में बसी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। 75 नंबर क्वेश्चन, पराध्वनिक जेट जेट की उड़ान के लिए क्या उत्पन्न होता है? क्या उत्पन्न होता है आपका सेवेंटी फाइव का ए, आपका हवा में प्रदूषण उत्पन्न होता है, हवा में प्रदूषण ऑप्शन होता है। नेक्स्ट है गिर वन, आपका अभी मैंने बताया था ये सारी चीज़ें। गिर वन आपका है गुजरात में जो आता है, पहले वो लगा लीजिए, उससे संबंधित आप ऑप्शंस खोज लीजिएगा, अभी मैंने बताया था इसका। कई क्वेश्चन रिपीट हो गया, इसलिए मैं बता रहा हूँ आप सेट कम से कम अभी जितना देखने की कोशिश कीजिएगा, जितना सुनने की कोशिश कर सकते हैं कीजिए, और लाइक लाइक कर लीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा हमारे चैनल को। प्लेलिस्ट बना हुआ है, ईवीएस का प्लेलिस्ट बना हुआ है, ज्योग्राफी का प्लेलिस्ट बना हुआ है, हिस्ट्री का प्लेलिस्ट बना हुआ है, और मैथ्स रीजनिंग के लिए भी प्लेलिस्ट kiran और इस बुक का भी स्टार्ट हो चुका है, उसको जा कर के देख सकते हैं। नेक्स्ट भरतपुर वर्ल्ड सेंचुरी कहाँ पर है आपका? भरतपुर वन सेंचुरी आपका है, एक second, seventy six, yes, Bharatpur one sanctuary आपका है राजस्थान में। भरतपुर आपका बांधव, नेक्स्ट है बांधवगढ़ वर्ल्ड सेंचुरी आपका है, बांधवगढ़ है आपका मध्य प्रदेश में, बांधवगढ़ आपका है मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट है काजीरंगा आपका असम में। बस ये आपका है, इस तरह से आपका लग जाएगा बी ऑप्शन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। कान्हा किस लिए किस लिए प्रसिद्ध है? कान्हा किसली किस लिए पसंद प्रसिद्ध है? कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान है जो कि ये मंडला जिले में स्थित है, जो कि तथा 940 किलोमीटर के क्षेत्र में फैला है। उन्नीस सौ चौहत्तर में प्रोजेक्ट टाइगर के अनुसार ये के अंतर्गत ये शामिल किया कर लिया गया था। तो आपका किसमें है? तो राष्ट्रीय उद्यान के लिए फेमस है कान्हा किसली। बेतला पार्क कहाँ स्थित है? बेतला पार्क 78 का आपका आ जाएगा बिहार में, ठीक है। बेतला पार्क आपका बिहार में। ये झारखंड के पलामू जिले में तत्कालिक जो कि बिहार में उसमें था, कब किया गया था तो आपको बताना चाहूँगा। इस स्थित बेतला नेशनल पार्क को उन्नीस सौ चौहत्तर में टाइगर रिजर्व के में घोषित किया गया था। घने जंगलों में घिरा घी घिरा बेतला नेशनल पार्क एक हज़ार छब्बीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। ये बड़ी संख्या में बाघ, तेंदुआ, जंगली सांबर, नील गाय आदि जानवर पाए जाते हैं, नील गाय जिसमें पाए जाते हैं। तो ये आपके कहाँ पर पाए जाएंगे? तो अगर ऑप्शन झारखंड मिलता है तो झारखंड में लगाइएगा, अदरवाइज बिहार लगा दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन, पर्यावरण अध्ययन का उद्देश्य काली जगह का विकास करना है। किसका विकास करना है? तो आपका स्थानीय पर्यावरण और पर्यावरण के मुद्दों को समझना, ठीक है। वैश्विक पर्यावरण मुद्दों को समझना ये भी ठीक है। पर्यावरण के प्रति संरक्षणात्मक दृष्टिकोण विकसित करना, तो इनमें से सभी सभी हो जाएंगे। नेक्स्ट एटी नंबर क्वेश्चन पर चलते हैं। विश्व वन सप्ताह दिवस कब मनाया जाता है? विश्व वन वन सप्ताह दिवस आपका मनाया जाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 81, निम्नलिखित में से कौन सा एक कौन सा अनुक्रम छोटे आकार से बड़े आकार के कणों को कणों को क्या करता है? मदा कणों के क्रम का सही प्रतिनिधित्व करता है? तो आपका ऑप्शन दिख रहा है आपका, इसमें आपका आंसर आ जाएगा 81 का डी, मिट्टी, गाद, फिर बालू, फिर बजरी। ठीक है, इसमें थोड़ा सा बता देता हूँ। मिट्टी की बनावट मिट्टी के सापेक्ष कण आकार की संरचना को संदर्भित करती है। मिट्टी के दिए गए नमूने विभिन्न अनुपातों में विभिन्न आकारों के कणों में मौजूद होता है, जिसके आकार व्यास में के आधार पर इंटरनेशनल सोसाइटी ऑफ साइंस में विभिन्न कण आकारों के विभिन्न के लिए विभिन्न विशिष्ट नामकरण दिया गया है, जैसे कि मिट्टी, फिर उससे कम होता है गाद, फिर बालू, फिर उससे बजरी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं 83 नंबर पर। प्रदूषण की खाली जगह प्रदूषण की डिग्री और तीव्रता को कम करना कर रहा है या समाप्त कर रहा है, तो आपके ऑप्शन आ जाएंगे, आपका आ जाएगा ऑप्शन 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 सॉरी ऑप्शन समन। नेक्स्ट क्वेश्चन पर निम्नलिखित में से कौन सा विकल्पों को जो, जोड़ा का समूह है, जोड़ा का समूह है, तो आपका आ जाएंगे डी, गाजर, चुकंदर, मूली। जो है मूलतः पौधे का वो भाग जो मिट्टी के नीचे छुपा होता है मूल कहलाता है। मिट्टी मूल मिट्टी के कणों को बांधती है और पौधों को एक भूमि पर स्थिर रखती है। वे भूमि जो पौधे के पोषण के लिए आवश्यक खनिज लवण को अवशोषित करते हैं और तने के रूप में तने के माध्यम से इसका परिवहन करते हैं। मूल भूमि से नमी और पोषक तत्वों को अवशोषित करते हैं, इसे बढ़ने में मदद करने के लिए पौधे में अवशोषित करती है। मनुष्य पौधे के पौधे के मूल, तने, पत्तियाँ, फूलों, फल, फलों के आदि के अलग अलग हर हिस्से का भोजन करने में सेवन करते हैं। मूल सब्जियों का उदाहरण जिस जिन्हें हम भोजन के रूप में सेवन करते हैं, गाजर, मूली, चुकंदर, शलजम, ये सारी चीज़ें क्या है, मूल खाते हैं। तो इसके में क्या है ऑप्शंस में, तो ये सारे जोड़े एक समान है, जैसे कि गाजर, मूली, चुकंदर, ये सारे मूल होते हैं। बाकी सब क्या है, आलू, अदरक, ये सारे अलग अलग हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं 84 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस वर्ष में भारत क्षेत्रीय कार्यों और अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के माध्यम से सभी आर्द्र भूमि संरक्षण और बुद्धिमान आयोग को बढ़ावा देने के लिए रामसागर सम्मेलन लागू किया गया? तो किस वर्ष किया गया था आपका, तो आंसर आ जाएगा 84 का बी, 1980 को, 1980 को। ठीक है, इसके बारे में थोड़ा बता देता हूँ। 1980 में भारतीय में राष्ट्र क्षेत्रीय कार्यों और अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के माध्यम से सभी आर्द्र भूमियों के संरक्षण और कृत्रिम से बुद्धिमत्ता को बढ़ावा देने के लिए रामसागर सम्मेलन लागू किया गया। भारत रामसागर सम्मेलन रामसर रामसर सम्मेलन का एक पक्ष है। भारत ने 1 फरवरी उन्नीस सौ बेरासी को इसके तहत हस्ताक्षर किया। यह शब्द यह शब्द तब बढ़ा गया था जब उन्नीस तब जब उन्नीस सौ इकहत्तर में ईरान के रामसागर नगर शहर में आर्द्रभूमि संरक्षण और सतत उपयोग के लिए अंतर्राष्ट्रीय संधि पर हस्ताक्षर दिए गए थे। तो चलिए, बहुत पुराना क्वेश्चन है, लेकिन ये जानना चाहिए आपको। और ये बिहार में बता सकते हैं जो लेटेस्ट और रामसागर जो स्थल है जो कि और कितनी है टोटल रामसागर स्थल, वो आप जान लीजिएगा। करंट का क्वेश्चन है और लेटेस्ट कौन सा ऐड किया गया आप बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में।
नेक्स्ट है, भारत में आवासीय क्षेत्रों के निर्धारण के लिए दिन का शोर मानक क्या है? दिन का शोर मानक इसमें कई बार क्वेश्चन ये लास्ट में भी बताया, किरण बुक में भी आया है, तो ये है fifty five decibel, fifty five D B जिसको डेसिबल कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। निम्नलिखित में कौन सा जल प्रदूषक नहीं है? तो ऑप्शन है क्रोमियम, गाद, ग्लेशियर, आर्सेनिक। तो आपके ग्लेशियर आ जाएगा आंसर में, ग्लेशियर। बाकी सब हैं प्रदूषक, जल प्रदूषक हैं। ग्लेशियर जल प्रदूषक नहीं है बल्कि ताजे पानी का स्रोत है। मुख्य जल प्रदूषक में बैक्टीरिया, वायरस, परजीवी, उर्वरक, कीटनाशक और दवा उत्पादक और नाइट्रेट, फॉस्फेट, प्लास्टिक, मल अपशिष्ट, यहाँ तक कि रेडियोधर्मी पदार्थ भी शामिल है। ये पदार्थ हमेशा पानी का रंग नहीं बदलते हैं, इस जिसका अर्थ है कि ये अक्सर अक्सर अदृश्य प्रदूषक है, प्रदूषक होते हैं, जबकि कुछ धातुएं कोएंजाइम जैसे कि फेरम और कॉपर के रूप में इसकी भूमिका के कारण टेस्ट ट्रेस सांद्रता में मानव स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है। अन्य किसी भी अगर अग्रता एकाग्रता जैसे स्तर जैसे P B C D chromium और सी आर पी आई कैडमियम एक विषाक्त है। लेड, पी बी और आर्सेनिक को जल प्रदूषक के रूप में मान्यता दी गई है। सांद्रता एक्सपोजर एक्सपोजर की अवधि के आधार पर धातुएं मनुष्य में गंभीर विषाक्त पैदा कर सकती है। चलिए इसके बारे में विस्तारित बता दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, जैव रासायनिक ऑक्सीजन मांग बी ओ डी जिसको कहते हैं, में से निम्नलिखित में से किसकी माप माप की जाती है? किसकी माप की जाती है? तो आपका आ जाएगा जल प्रदूषण की, जैव यानी जल प्रदूषण की। बी ओ डी का उपयोग वाहित मल और चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अट्ठासी श्वसन तंत्र से संबंधित निम्नलिखित में रोग, निम्नलिखित विभिन्न रोग किस प्रकार के प्रदूषण के कारण होता है? तो आपके आ जाएंगे जल प्रदूषण। श्वसन में सबसे ज़्यादा क्या होता है? तो आपका होते हैं, उसके कारण क्या होता है? जल के कारण होता है श्वसन के। वायु में, में हो सकता है, आपका ध्वनि हो सकता है, भूमि प्रदूषण हो सकता है, भूमि नहीं हो सकता है, ध्वनि से भी नहीं होने वाला, ध्वनि से एयर होता है, वायु प्रदूषण से श्वसन आपका आ जाएगा जल के प्रदूषण के कारण। ठीक है, जल वायु प्रदूषण का मनुष्य के अधिकांश अंगों और प्रणाली को प्रभाव करता है। वायु प्रदूषण श्वसन तंत्र से संबंधित विभिन्न रोगों का कारण बनता है। वायु प्रदूषण से कई श्वसन रोगों का कारण होता है। गंभीर कारक जैसे chromium chronicle obstructive pulmonary disease C O P D जिसको कहते हैं, दमा का फेफड़े का कैंसर होता है। वायु प्रदूषक में प्रदूषकों के स्रोतों पर निर्भर करता है। जटिल रासायनिक और भौतिक विशेषता होती है। न्यूमोनिक न्यू न्यूमोकोनियोसिस एक सांस की बीमारी है जो आमतौर पर कोयले की खान में खदान में काम करने में करने वाली पाई जाती है। तो इसमें आ जाएगा आपको ध्वनि प्रदूषण। ठीक है, वायु सॉरी वायु प्रदूषण। इसमें आंसर गलत दिया हुआ है एक्चुअली, तो आपका सी ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, जीवों के पर्यावा पर्यावास हैबिटेट के संदर्भ में निम्नलिखित में कथनों पर विचार कीजिए। निम्नलिखित कथनों का कौन सा सही है? तो आपका फिफ्टी नाइन का आ जाएगा डी, फिफ्टी नाइन का डी। इसका मतलब है उपयुक्त सभी, यानी कि जीवों के पर्यावास हैबिटेट का मतलब होता है पर्यावास वो भौतिक पर्यावरण है जिसमें कि कोई जीव रहता है, विभिन्न प्रजातियों की एक ही पर्यावास में रह, रह सकती है और संपूर्ण जैविक समुदाय द्वारा आध्यात्मिक क्षेत्र बनता है, तो सभी हो जाएंगे। लास्ट क्वेश्चन रहेगा ये सेट का, उसके बाद मैथ्स और रीजनिंग का होता है, उसको आकर के डिजिटल बोर्ड में हम आप बताएंगे। चलिए, या फिर आकर के हम आपको लिंक मिल जाएगा टेलीग्राम व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन करते रहिएगा, जब भी आपको मिलेगा आप वहाँ से जाकर देख लीजिएगा। रिकॉर्डेड लाइव भी में भी आकर देख सकते हैं। वायुमंडल की एक परत क्षोभमंडल के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से कथनों में से सही नहीं है? तो आपका नहीं है, आपका आंसर हो जाएगा डी। अधिकांश वायुमंडलीय इसी मंडल में होता है। वायुमंडलीय घटना जितने भी वायुयान होता है वो सब आयन मंडल में जाता है। इसकी विस्तार जो है अस्सी किलोमीटर की ऊंचाई तक होता है, ठीक है। इस मंडल में पहला ऑप्शन सही है, यानी कि कौन सी घटना नहीं होती, इसका आंसर डी हो जाएगा। बाकी ये होते हैं, ये भी घटना होती है, ये भी होती है, और इसकी ऊपरी परत मध्य सीमा के अंदर होती है। सबसे पहली जो स्टार्टिंग होती है क्षोभ मंडल से होती है और इसी में हम लोग रहते हैं, ठीक है। मनुष्य जो रहते हैं क्षोभ मंडल में रहता है, उसके बाद आता है आयन, उसका बीच में समताप मंडल, उसके सब, ठीक है। सबसे लास्ट में आएगा बहिर्मंडल, इस तरह से आएंगे, इस तरह से पिक्चर बनता है, ठीक है। जब ज्योग्राफी में हम पढ़ेंगे तो इसको अच्छे से समझेंगे। वीडियो अच्छी लगी लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। एक घंटे से ऊपर का हम वीडियो बना लिए हैं। Thank you so much, have a nice day.